फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम साल भर में जितने भी चर्चा में रहे हैं अनुच्छेद, उनकी यहाँ पर जो है हम चर्चा करेंगे और उनके प्रत्येक पहलुओं को देखेंगे। साल भर कहने का मतलब यह है कि मान के चलिए दो हज़ार उन्नीस के जून महीने से जो भी अनुच्छेद चर्चा में रहे हैं उनको हम यहाँ पर देखेंगे। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हो, यहाँ तक कि state P S C, I A S, bank, S S C, railway, उन सभी के लिए ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला वीडियो होगा। इसको आप देखेंगे। और हमारे YouTube channel exam study E X Y अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे, एक्स सी और plus exam study E X A M S T U D Y, तो वहाँ पर आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप वीडियो को देख सकेंगे। और सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे अनुच्छेद एक सौ इकतीस की। अनुच्छेद एक सौ इकतीस में उच्चतम न्यायालय की, ध्यान रखिएगा उच्च न्यायालय की नहीं है, उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता का जिक्र है। क्या है आरंभिक अधिकारिता, अब ये बात समझना होगा। आरंभिक अधिकारिता का मतलब ये है कि कोई भी उत्पन्न विवाद, ठीक है, कोई भी उत्पन्न विवाद सिर्फ और सिर्फ निपटाने का हक जो है, यानी कि उत्पन्न विवाद के मामले में फैसला देने का जो हक है वो सिर्फ और सिर्फ उच्चतम न्यायालय को है, माननीय सुप्रीम कोर्ट को है। ये उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता के विषय में कहा गया है। लेकिन उत्पन्न विवाद से सेंस क्या है, किसके बीच में उत्पन्न विवाद? तो उत्पन्न विवाद का सेंस ये है कि अगर जो है वो केंद्र के बीच में, केंद्र सरकार के बीच में और राज्य सरकार के बीच में कोई विवाद उत्पन्न होता है, तब जो है फैसला सुनाने का सिर्फ और सिर्फ हक जो है, अधिकार जो है, वो संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकतीस के द्वारा माननीय उच्चतम न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट को प्रदान किया गया है। अब ये विवाद देखिए कई बिंदुओं पर हो सकता है। एक तो केंद्र और राज्य के बीच में हो सकता है, या हो सकता है कि कई राज्य हों और प्लस केंद्र हों, यानी कि राज्यों की संख्या ज़्यादा हो, एक से अधिक राज्य हो सकते हैं, केंद्र हो सकते हैं, या हो सकता हो कि केंद्र हो प्लस उनके साथ में कोई राज्य हो जो उनके मामले में केंद्र का समर्थन करता है और कुछ राज्य जो है दूसरी तरफ हो, उनका अपना अलग मत है। तो इस मामले में अगर किसी भी प्रकार का विवाद उत्पन्न होता है तो यहाँ पर फैसला करने का अधिकार किया किसको दिया गया है, उच्चतम न्यायालय को दिया गया है। इसी को उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता कहते हैं। अब अगर इसी बात को दूसरे भाषा में समझने की कोशिश करें तो क्या कह, क्या कहा जा सकता है उसको देख लेते हैं। उसको कहा जा सकता है कि यानी कि अनुच्छेद एक सौ इकतीस का प्रयोग तब होगा जब विवाद संघीय ढांचे से संबंधित हो, यानी कि संघीय ढांचे को लेकर के अगर किसी भी संघीय ढांचे की जो इकाइयां हैं, इकाइयों का मतलब क्या है, जो राज्य हैं, इनके बीच में अगर कोई विवाद उत्पन्न होता है, इनके विषय में कोई विवाद उत्पन्न होता है, तो यहाँ पे उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद एक सौ इकतीस के तहत प्रदत्त अपनी शक्ति का प्रयोग करता है। अब ऐसा चर्चा में तब आया जब केरल सरकार ने, केरल की राज्य सरकार ने जो हमारे यहाँ एक सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था, सी ए ए आया था, इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। सुप्रीम कोर्ट में केरल सरकार का मानना था कि नागरिकता संशोधन अधिनियम जो है वो नागरिकों के खिलाफ जो है वो धार्मिक आधार पर, और यहाँ पर उन्होंने तीन बातों का जिक्र किया था। anuchchhed चौदह का जिक्र किया था जिसमें विधि के समक्ष समता का सिद्धांत है, anuchchhed इक्कीस की बात कही थी जिसमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की बात कही गई है, और anuchchhed पच्चीस की बात कही गई है जिसमें क्या कहा गया है कि अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से मानने की स्वतंत्रता। तो केरल सरकार ने कहा था कि जो नागरिकता संशोधन अधिनियम है ये जो है चौदह, इक्कीस और पच्चीस का जो हमारे यहाँ संविधान में anuchchhed है, जो अधिकार प्रदान किया गया है, इस आधार पे नागरिकों के खिलाफ है और वो जो है पूरी की पूरी तरीके से नागरिकों के साथ भेदभाव करता है। तो एक तो केरल सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जब याचिका दायर की गई थी तब anuchchhed एक सौ इकतीस चर्चा में आया था। उसके बाद में छत्तीसगढ़ सरकार ने भी एन आई ए एक्ट को लेकर के, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा एन आई ए एक्ट को लेकर के भी इस जो है anuchchhed एक सौ इकतीस का एक anuchchhed एक सौ इकतीस के माध्यम से उसको एन आई ए एक्ट जो था दो हज़ार आठ उसको भी जो है आक्षेप लगाने की, या यूँ कहे कि उसको भी जो है सिद्धांतों के खिलाफ करने की कोशिश की गई थी। क्योंकि यहाँ पर बताया गया था, छत्तीसगढ़ सरकार का तर्क था कि एन आई ए एक्ट जो है वो पुलिस को मनमानी शक्तियाँ प्रदान कर देता है, और वो किसके विषय में, केंद्र सरकार के विषय में, जबकि पुलिस जो है वो सातवीं अनुसूची के तहत राज्यों का विषय है। तो यहाँ पर जो है वो राज्यों का विषय होते हुए भी पुलिस ज़्यादा से ज़्यादा जो है, जब एन आई ए एक्ट का काम होता है तो वहाँ पर पुलिस को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करनी पड़ती है केंद्र सरकार की। तो इस दोनों आ, क्या कहते हैं मामलों को अगर ध्यान में देखा जाए तो anuchchhed एक सौ इकतीस चर्चा में था और दोनों ही बातों पर जो है आ, सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं दायर की गई थी। तीन सौ इकतालीस में कहा गया है कि राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि अनुसूचित जातियों के संबंध में आदेश जारी करे। ठीक है, कैसा आदेश? ऐसा ही आदेश जारी किया गया था उन्नीस सौ छप्पन में और उन्नीस सौ नब्बे में। दरअसल राष्ट्रपति ने anuchchhed तीन सौ इकतालीस का प्रयोग करते हुए अनुसूचित जातियां आदेश उन्नीस सौ पचास पारित किया था। इस उन्नीस सौ पचास के आदेश में ये कहा गया था कि कोई भी व्यक्ति अगर हिंदू धर्म के अलावा किसी और धर्म का अनुसरण करता है तो उसे अनुसूचित जाति का सदस्य नहीं माना जाएगा। अब इसी बात को लेकर के लगातार विवाद होता रहता है, जिसके कारण anuchchhed तीन सौ इकतालीस चर्चा में रहता है। तो यहाँ पे जब बात आ जाती है अनुसूचित जाति के सदस्य होने की और हिंदू धर्म के अनुसरण करने की, तब मामला गंभीर होता है। यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के लोगों का मानना है कि हमको भी anuchchhed तीन सौ इकतालीस के तहत जो है अनुसूचित जाति के सदस्य के रूप में शामिल किया जाए, ताकि जो है उन्हें भी जो रिजर्वेशन का लाभ है, आरक्षण का लाभ है, उन्हें भी ये चीज़ प्राप्त हो सके। अच्छा, प्रमाण के तौर पर वो इस बात को कहते हैं कि उन्नीस सौ छप्पन में एक आदेश पारित किया गया था, तब सिखों को जोड़ा गया। उन्नीस सौ नब्बे में आदेश पारित किया गया, तब बौद्धों को जोड़ा गया। इसी प्रकार से जो यहाँ पर एक बात कही गई थी आदेश में, उन्नीस सौ पचास के आदेश में, उन्नीस सौ पचास के आदेश में बात कही गई थी कि कोई भी व्यक्ति अनुसूचित जाति का सदस्य तभी होगा जब वह हिंदू धर्म को फॉलो करता हो। तो यहाँ पर जो है छप्पन के बाद में और नब्बे के बाद में जो ये दो चीज़ों का मेंशन किया गया, एक सिख शब्द का यानी कि सिख समुदाय के लोगों का और बौद्ध समुदाय के लोगों का, तो यहाँ पर तब ये परिभाषा चेंज हुई और इसमें कहा गया कि कोई भी व्यक्ति हिंदू, सिख या बौद्ध धर्म के अलावा किसी और धर्म का अनुसरण करता है तो उसे वर्तमान में अनुसूचित जाति का सदस्य नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के लोगों का आ, की हमेशा ये डिमांड रहती है कि तीन सौ इकतालीस के तहत राष्ट्रपति आदेश पारित करे और उस आदेश के तहत जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं जिनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति सही नहीं है उनको भी दलित की कैटेगरी में शामिल किया जाए। कुल मिलाकर के दलित ना कहें और अधिक सही शब्द का यहाँ पर यूज करना चाहिए, तो अनुसूचित समुदाय के लोगों में, अनुसूचित जाति के लोगों में उनको भी शामिल किया जाए। तो कुल मिलाकर के अनुसूचित जाति के जो है विवाद को लेकर के हमेशा अनुच्छेद तीन सौ इकतालीस चर्चा में रहता है। ये भी परीक्षा में पूछा जाने वाला सवाल है। और अगला अनुच्छेद है उनतालीस ए, थर्टी नाइन ए। थर्टी नाइन ए में बस इतना सा जान लेते हैं, चर्चा में था, इसमें किस बात का मेंशन है। तो उनतालीस ए में अवसर की समानता की बात कही गई है। किसकी बात कही गई है? अवसर की समानता। हर क्षेत्र में अवसर की समानता होगी, चाहे वो नौकरी का क्षेत्र होगा या किसी और क्षेत्र होगा, वहाँ पर अवसर की समानता की बात कही गई है। और अगला अनुच्छेद भी महत्वपूर्ण है, जिसमें है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ ए, चौंसठ एक और अनुच्छेद एक सौ चौंसठ का उपखंड दो। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में क्या कहा गया है? इसमें कहा गया है कि राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। ठीक है, यानी कि मंत्री परिषद का यहाँ पे जिक्र है। और मंत्री परिषद जो ये होगी किसके लिए होगी? तो ये मंत्री परिषद होगी राज्यपाल के लिए। ठीक है, राज्यपाल के लिए होगी। कहा गया है कि राज्यपाल को सहायता एवं सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी और मंत्री परिषद के सुझाव पर ही राज्यपाल काम करेगा। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखने वाली बात है कि कुछ राज्यपाल के काम होते हैं जो उसके विवेकानुसार करता है। राज्यपाल अपने विवेक के हिसाब से काम करता है। मान लीजिए कभी संवैधानिक तंत्र की विफलता को लेकर के सवाल उठते हैं, तो यहाँ पर मंत्रिपरिषद जो है भले सुझाव मंत्रिपरिषद के द्वारा राज्यपाल को सुझाव दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर उस सुझाव को मानने के लिए राज्यपाल बाध्य नहीं होता है। ये सवाल पूछा जा सकता है कि बाध्य होता है कि नहीं होता है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि वो राज्यपाल जो है अपने विवेकानुसार कृत्यों में वो बाध्य नहीं होता है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक में कहा गया है कि सी एम की जो नियुक्ति होगी, जो मुख्यमंत्री की नियुक्ति होगी, वो राज्यपाल करेगा। यानी कि सी एम की नियुक्ति की बात कही गई है कि नियुक्ति कौन करेगा? नियुक्ति करेगा राज्यपाल। परंतु अन्य मंत्रियों की नियुक्ति का भी यहाँ पर जिक्र है। कहा गया है कि सी एम की सलाह पर राज्यपाल जो होगा वो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा और अन्य मंत्रियों की जो नियुक्ति होगी वो सीधा सीधा राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, यानी कि उनको राज्यपाल के आदेश पर जो है वो पदच्युत किया जा सकता है, उनको उनके पद से उनको हटाया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान ये भी रखना है कि राज्यपाल हमेशा मंत्रिपरिषद के जो है अकॉर्डिंग उसकी सलाह पर कार्य करता है, इसलिए कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से मंत्रिपरिषद की जो है वो सलाह होती है कि कौन सा मंत्री कब तक अपना पद धारण करेगा। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ दो में कहा गया है कि राज्यपाल विधानसभा के लिए सामूहिक रूप से, माफ करिएगा राज्यपाल नहीं है कि मंत्रिपरिषद जो है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होगी। क्योंकि देखिए स्टेट में विधानसभा होती है, विधानमंडल होता है, और सेंटर में जो है केंद्र में राज्यसभा होती है, लोकसभा होता है, तो वहाँ पर जो मंत्रिपरिषद होती है वो लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। उसी प्रकार से स्टेट में जो मंत्रिपरिषद होगी वो सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होगी। यानी कि संसदीय शासन प्रणाली की सबसे बेहतर जो क्वालिटी है सामूहिक उत्तरदायित्व, यानी कि उत्तरदायी शासन प्रणाली, तो उत्तरदायी शासन प्रणाली अनुच्छेद एक सौ चौंसठ दो के तहत राज्यों के संबंध में देखने को मिलती है। तो जिस तरीके से सवाल पूछे जा सकते हैं उसको ध्यान।